Hello friends, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? आप सबका स्वागत है मेरे YouTube channel New Heaven Classes में। फ्रेंड, ट्रांसफॉर्मेशन जो है सिलेबस चल रहा है क्लास 11th और 12th UP Board के स्टूडेंट के लिए एक महत्वपूर्ण जो है टॉपिक है। यहाँ से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं और एक्सरसाइज का वीडियो लेके मैं आज सबके बीच उपस्थित हूँ। और एक्सरसाइज किस चीज़ की है फ्रेंड? तो एक्सरसाइज है कि interchange assertive sentence into interrogative sentence, कि Assertive Sentence को interrogative sentence में हम कैसे बदलते हैं, आइए उसको आज सीखते हैं। फ्रेंड्स, जो नियम का वीडियो था, जो रूल का वीडियो था, मैंने आपको वो सेंड कर ही दिया है, आपने उसको देखा भी होगा। और अगर आपने उसको अच्छे से देखा है तो एक्सरसाइज की वीडियो आपको समझ में आने वाली है। तो transform the following assertive sentence into interrogative sentence. पहला सेंटेंस क्या है फ्रेंड्स? पहला सेंटेंस है कि Nehru was honoured everywhere. Sentence को ध्यान से देखिएगा, सेंटेंस क्या कहता है कि नेहरू वाज ऑनर्ड एवरीवेयर, आपको इंट्रोगेटिव बनाना है। जो प्राथमिक रूल होता है इंट्रोगेटिव बनाने का फ्रेंड्स, मैंने क्या बताया था कि वाक्य में आई हुई सहायक क्रियाएं जैसे कि is, am, are, was, were, has, have, had, do, does, did, आप इन चीज़ों को देखेंगे और इनको सब्जेक्ट से पहले लिखेंगे। सबसे जो आपकी प्राथमिक चीज़ें हैं यही हैं इंट्रोगेटिव बनाने की। और अंत में क्वेश्चन मार्क तो लगाना है। तो यहाँ पर वाज आया हुआ है, अब आपको क्या करना है, इस वाज को सब्जेक्ट से पहले लिखना है। तो इस पूरे सेंटेंस में सब्जेक्ट क्या है फ्रेंड? तो सब्जेक्ट है नेहरू। तो क्या करेंगे, इंट्रोगेटिव कैसे बनाएंगे? इंट्रोगेटिव बनाने के लिए सबसे पहले वाज को नेहरू के पहले लिखेंगे। और मैंने आपको बताया था कि जो आपको सेंटेंस दिया जा रहा है अगर उसमें नॉट नहीं लगा है तो आपको आंसर में नॉट लगाना पड़ेगा, और अगर नॉट लगा हुआ है तो नॉट हटाना पड़ेगा। मैंने आपको रूल पढ़ाया था कि जो आपका सेंटेंस है, जो आपसे प्रश्न पूछा जा रहा है, अगर वो Assertive Sentence अफर्मेटिव में है तो इंट्रोगेटिव निगेटिव में होगा, और अगर जो आपका अफर्मेटिव सेंटेंस है, जो आपका Assertive Sentence है, अगर वो निगेटिव में है तो आपका इंट्रोगेटिव अफर्मेटिव में होगा। मेरे कहने का मतलब ये है कि आप सहायक क्रिया को सब्जेक्ट से पहले लगाओगे, अगर क्वेश्चन में नॉट ऑलरेडी दिया हुआ है तो आप आंसर से नॉट हटा लोगे, और जैसे कि यहाँ पर नहीं दिया था नॉट तो आप नॉट को आंसर में लगा दोगे, और वो नॉट लगेगा कहाँ, नॉट सब्जेक्ट के बाद लगेगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, नन कैन अवॉइड इट. ये आंसर हम कैसे बनाएंगे, इंट्रोगेटिव कैसे बनाएंगे? तो सबसे पहले सहायक क्रिया कैन है, कैन को सब्जेक्ट से पहले लिखेंगे। सब्जेक्ट क्या था? सब्जेक्ट आपका था नन, लेकिन मैंने आपको बताया था कि देखिए प्रश्न में नो आया हुआ है तो आपको आंसर से नो को हटाना है, और नो को हमेशा किस में चेंज करते हैं, एनी में चेंज करते हैं, तो नो वन का एनी वन हो जाएगा। तो क्या हो जाएगा आंसर? आंसर इसका हो जाएगा कैन एनी वन अवॉइड इट. अब आप कहेंगे सर इसमें नॉट तो नहीं लगा था, तो आपने यहाँ पर क्यों नहीं लगाया? फ्रेंड्स नॉट क्यों नहीं लगा है, नो वन तो लिखा गया है, तो नॉट भले ही ना लिखा गया हो, अगर नन लिखा है ये भी निगेटिव सेंस है, तो इसलिए यहाँ पर नॉट नहीं लगाया गया है। अच्छा, एक रूल इसका और मैंने पढ़ाया था आपको कि एक तरीके से और ये बनाया जा सकता है। मैंने आपको नियम पढ़ाया था कि अगर किसी वाक्य में नन आ जाए, अगर किसी वाक्य में नो बॉडी आ जाए, अगर किसी वाक्य में नथिंग आ जाए, ध्यान सुनिएगा, नन आ जाए या नथिंग आ जाए, नो बॉडी आ जाए, और ऐसे वाक्यों को अगर, अगर आपको इंट्रोगेटिव बनाना हो तो आपको कुछ भी नहीं करना है, बस नो के नन के स्थान पे, नथिंग के स्थान पे या नो बॉडी के स्थान पे आपको किसका यूज करना है, आपको यूज करना है डब्ल्यू एच ओ हु का यूज करना है। तो ईजिली आप सेंटेंस बना सकते हो कि none can avoid it. Answer कैसे होगा, हु कैन अवॉइड इट. देखिए आपको कुछ भी नहीं करना था, तो आपके पास दो रास्ते हैं ऐसी कंडीशन में, चाहे आप तो हेल्पिंग वर्ब से बनाओ या फिर आप चाहे डब्ल्यू एच से बनाओ। आइए अगला सेंटेंस देखते हैं। अब हम लोग थोड़ा जल्दी जल्दी देखेंगे क्योंकि मैंने आपको रूल बता दिए हैं। The sun can never set in the east. सहायक क्रिया क्या है, कैन है, तो कैन सन के पहले आ जाएगा। यहाँ पर नेवर लिखा हुआ है, इसका मतलब निगेटिव है, तो नेवर को किस में चेंज करते हैं, ऑलवेज में या एवर में चेंज करते हैं। तो इंट्रोगेटिव कैसे होगा फ्रेंड्स, इंट्रोगेटिव होगा कैन सबसे पहले आएगा सब्जेक्ट से, तो कैन द सन नेवर के स्थान पर एवर हो जाएगा और आगे के वाक्य को ज्यों का त्यों लिख करके अंत में क्वेश्चन मार्क लगाना नहीं भूलेंगे। तो क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा can the sun ever set in the east. अगला सेंटेंस देखते हैं। अगला सेंटेंस क्या है कि एवरीबॉडी नोज हिम। तो जब एवरीबॉडी, मैंने बताया था आपको कि एवरीबॉडी शब्द आ जाए, एवरीवन शब्द आ जाए, ऐसा कुछ शब्द आ जाए एवरी के साथ, तो ऐसे वाक्यों को भी इंट्रोगेटिव बनाने के दो रूल हैं। या तो आप सहायक क्रिया को सबसे पहले लिखो या फिर आप इसके स्थान पे हु लगा दो और हु के बाद आप सहायक क्रिया के साथ नॉट लगा दो। आंसर देख सकते हो, यहाँ पर विजिबल कोई सहायक क्रिया नहीं है, यहाँ पर is am are was were ऐसा कुछ आपको दिखाई नहीं पड़ रहा है, बट यहाँ पर वर्ब में देखो यस लगा हुआ है। तो ऐसा कौन सा टेंस होता है जिसमें क्रिया में यस या यस लगता है फ्रेंड्स? तो ऐसा प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस होता है जिसकी क्रिया में यस या यस लगता है, यानी कि ये वाक्य किस टेंस का है, प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का है। अब इसकी सहायक क्रिया क्या होती है फ्रेंड्स? तो इसकी सहायक क्रिया होती है डू और डज। यहाँ पर कर्ता एक वचन है, इसीलिए तो क्रिया में यस लगा हुआ है। तो सबसे पहले इसकी सहायक क्रिया को सबसे पहले लिखेंगे, यानी कि डज सबसे पहले लिखा जाएगा, फिर आपका सब्जेक्ट लिखा जाएगा डज एवरी बॉडी। प्रश्न में नॉट नहीं लगा हुआ है इसलिए आपको आंसर में नॉट लगा देना है। तो क्या होगा, does everybody not knows him. और एक तरीका इसका और है कि आप चाहें तो एवरीबॉडी के स्थान पे हु लगा सकते हैं और इसके बाद जो इस टेंस की सहायक क्रिया है डज नॉट उसको यूज कर सकते हैं। तो who does not know him, ये दोनों तरीके हैं। अगले क्वेश्चन की बात हम करेंगे तो अगला क्वेश्चन क्या कहता है, अगला क्वेश्चन कहता है कि everybody likes to earn name and fame. अगर आपने इस सेंटेंस को समझा है तो ये सेंटेंस आप आसानी से बना सकते हो। ये सेंटेंस मैं आपको पहले बताता हूँ, उसके बाद आपको दिखाता हूँ कि इसका आंसर क्या होगा। इसका आंसर होगा फ्रेंड्स, सबसे पहले आप डज लगा दो कि does everybody like to earn name and fame. समझ में तो आ ही गया होगा कि यहाँ पर प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस की बात करी जा रही है, तो सहायक क्रिया डज से वाक्य का प्रारंभ करेंगे। प्रश्न में नॉट नहीं था तो इस तरह हमने नॉट लगा दिया कि does everybody not like to earn name and fame. दूसरा तरीका क्या है कि इसी एवरीबॉडी के स्थान पर हम हु का प्रयोग कर दें और उसके बाद डज नॉट का यूज करें, तो कैसे होगा कि who does not like to earn name and fame. आप आंसर देख सकते हो कि does everybody not like to earn name and fame. या दूसरा तरीका क्या होता है कि who does not like to earn name and fame. आइए बढ़ते हैं आगे। आगे का सेंटेंस क्या है, the earth is round. Simple sentence, सहायक क्रिया इज है, कर्ता के पहले लिख देंगे और यहाँ पर नॉट जो है नहीं लगा है तो आंसर में नॉट लगा देंगे कर्ता के बाद। ये सेंटेंस हु वाले रूल से नहीं बन सकता है, क्योंकि कोई भी सेंटेंस हु वाले रूल से तभी बनेगा जब उसमें सब्जेक्ट के रूप में एवरीबॉडी, नन आया हो, नथिंग आया हो, नो बॉडी आया हो, एवरीबॉडी आया हो, तभी। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा is the earth not round, यानी कि सहायक क्रिया इज को कर्ता से पहले लिखेंगे, नॉट का यूज करेंगे और अंत में क्वेश्चन मार्क का यूज करेंगे। ये भी सेंटेंस आप देखिए, सहायक क्रिया इज आई हुई है तो सबसे पहले लिखेंगे, तो कैसे बनेगा? ये आपका सेंटेंस बन जाएगा, इज बन जाएगा सबसे आगे। लेकिन नो को चेंज करते हैं हमेशा एनी में, तो क्या हो जाएगा? Is any one, no one का एनी वन, तो is any one mightier than God. यहाँ पर क्वेश्चन मार्क आप लगा दीजिएगा, यहाँ पर थोड़ा सा मिसप्रिंट हो गया, इसके लिए माफ़ी चाहूँगा। और आप एक तरीके से और बना सकते हो ना कि मैंने कहा था जब नो वन आएगा तो आपको कुछ ही नहीं करना, आपको बस हु लगा देना है, आपको सहायक क्रिया आगे पीछे करने से कोई फ़ायदा नहीं है, तो आप हु लगा दीजिए, who is mightier than God. अगला सेंटेंस देखते हैं, no wise man will behave so. तो सहायक क्रिया सबसे आगे लगाएंगे तो क्या होगा? विल सबसे आगे हो जाएगा, नो का क्या हो जाएगा? एनी हो जाएगा। तो आंसर कैसे बनेगा फ्रेंड्स? आंसर बनेगा will any wise man behave so. देखिए यहाँ पर नो लगा हुआ था तो आपने नो को चेंज कर दिया एनी में, ठीक। अब देखते हैं अगला सेंटेंस। अगला सेंटेंस क्या कहता है कि long life does not make a man great. प्रश्न में पहले से नॉट लगा हुआ है, दैट मीन्स कि आप इंट्रोगेटिव बनाओगे ना तो आपको वहाँ नॉट नहीं लगाना है। इस बात को ध्यान से समझिएगा कि जो असर्टिव सेंटेंस, देखिए असर्टिव दो प्रकार के होते हैं ना, अफर्मेटिव होता है और निगेटिव होता है। तो ये आपका जो असर्टिव है वो निगेटिव है, तो आपका जो इंट्रोगेटिव होगा वो अफर्मेटिव में बनेगा। वही सेम सेम चीज़ें हैं कि अगर नॉट लगा है तो इंट्रोगेटिव में नॉट हटा देंगे और नहीं लगा है तो लगा देंगे। तो सबसे पहले सहायक क्रिया चुनिए, डज है तो डज सबसे आगे आ जाएगा। करता क्या है आपका? लॉन्ग लाइफ, तो क्या होगा? Does long life. Not प्रश्न में ऑलरेडी दिया है तो आपको नहीं लगाना है, तो कैसे बनेगा? Does long life make a man great. आप आंसर देख सकते हो कि does long life make a man great. आते देखते हैं दसवां सेंटेंस क्या है कि no one ever saw a greater misfortune. बहुत सिंपल सा है, नो वन लगाए आप हु लगा सकते हो, बिल्कुल आसानी से लगा सकते हो, या फिर आप सहायक क्रिया से बना सकते हो। देखिए आप सहायक क्रिया से कैसे बनाओगे, आप सेंटेंस पूरा देख लिए तो जो पहला आपका प्राथमिक रूल है कि वाक्य में आई हुई सहायक क्रिया को कर्ता से पहले लिखते हैं। यहाँ पर सहायक क्रिया नहीं आई हुई है क्योंकि वर्ब की सेकंड फॉर्म आया हुआ है, और ऐसा कौन सा टेंस है जिसमें सेकंड फॉर्म आता है, तो पास्ट इंडिफिनिट में सेकंड फॉर्म आती है। और पास्ट इंडिफिनिट टेंस की सहायक क्रिया फ्रेंड्स क्या होती है, डिड होती है, तो आपको डिड सबसे पहले लिखना है। नो को चेंज करते हैं एनी में, तो नो वन का एनी वन, आगे आपको कुछ करना ही नहीं है, तो क्या हो गया, does any one ever see. अब आपको देखिए यहाँ पर सा नहीं करना क्योंकि सा तो सेकंड फॉर्म है, आपको चेंज कर देना है किसमें, इसको आपको इसमें चेंज कर देना है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में। या एक तरीका और इसका हो सकता था, आप उससे भी इसको बना सकते थे। अगला सेंटेंस क्या कहता है कि nobody would like to be called a fool. Answer इसका बहुत ही आसान है, आपने सबसे पहले वुड जो आपकी सहायक क्रिया है आपने कर्ता से पहले लिखा, नो बॉडी को आपने चेंज किया एनी बॉडी में, और आगे के वाक्य को आपने ज्यों का त्यों लिख दिया। या फिर वही पुराना रूल कि नो बॉडी कहीं आया हो और इंट्रोगेटिव बनाना हो तो आपको कुछ भी नहीं करना है, नो बॉडी के स्थान पे हु लगा दीजिए, आगे आपको कुछ भी फेरबदल नहीं करना है, वाक्य आपका बिल्कुल राइट होगा, बिल्कुल करेक्ट होगा। ओके, अब बढ़ते हैं अगले सेंटेंस की ओर। अगला sentence, nobody would like to be called a slave. कुछ नहीं करना फ्रेंड्स, इसको आप आसानी से बना दीजिए। सहायक क्रिया वुड को कर्ता से पहले लिखिए और नो बॉडी ऑलरेडी लिखा था तो नो को एनी में चेंज कर दीजिए। अब आपको यहाँ पर नॉट लगाने की कोई आवश्यकता नहीं, क्योंकि प्रश्न पहले से ही निगेटिव में था। आप हु से बनाना चाहते हो ना, तो जहाँ नो बॉडी है आप हु लिख दीजिए, यानी कि नो बॉडी नथिंग, इन सब के स्थान पे क्या हो जाएगा, हु हो जाएगा। अगला सेंटेंस क्या है कि everybody loves his motherland. दो तरीके हैं, सहायक क्रिया को कर्ता से पहले लिखो, एवरीबॉडी के पहले लिखो, या फिर आप बना दीजिए हु से एवरीबॉडी के स्थान पे, लेकिन उसके बाद सहायक क्रिया के साथ नॉट लगा दीजिए। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है, सहायक क्रिया डज हो जाएगा, तो डज एवरीबॉडी, नॉट नहीं था तो नॉट लग जाएगा, does everybody not love his motherland. या फिर कर सकते हो कि who does not love his motherland. आप वीडियो को पूरा देखा करिए, क्योंकि एक ऐसे ऐसे सेंटेंस जो आपके लिए इतना इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, क्या बताऊं मैं आपको। अगला sentence, no one can put up with such a conduct. बना दीजिए बिल्कुल आसानी से। कैन एनी वन, यानी सहायक क्रिया कैन है, कर्ता के पहले आएगी, नो को चेंज करेंगे एनी में। इस झंझट से आप बचना चाहते हो तो आप नो वन के स्थान पे केवल हु का प्रयोग कर दो और आगे का वाक्य ज्यों का त्यों लिखते हुए चले जाइए, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। बहुत ही सिंपल सेंटेंस है। It is no good to help a mean man. सहायक क्रिया इज इट के पहले आएगा तो क्या हो जाएगा, इज इट, नो का एनी, तो क्या हो जाएगा, is it any good to help a mean man. देख लीजिए आंसर आपके सामने है। इज सहायक क्रिया सबसे पहले आ जाएगी, फिर इट का प्रयोग करेंगे, फिर नो को चेंज कर देंगे एनी में और आगे कुछ वाक्य को लिख के अंत में क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। एक तरीका और होता है कि व्हाट भी लगा सकते हो ऐसे सेंटेंस जिसमें ए नो गुड आ जाए, बट कोई बात नहीं, आप इसको ना भी बनाएंगे। देखिए अगर आप सहायक क्रिया वाला रूल अपने माइंड में रखते हो ना तब भी आपका काम हो जाएगा। Everybody likes to be prosperous, बहुत ही सिंपल सेंटेंस, इसका आंसर मैं आपको समझाऊंगा नहीं भाई, इतना सेंटेंस मैंने आपको बताया। आप देख सकते हो कि does everybody not like to be prosperous और who does not like to be prosperous, आप आसानी से बना सकते हो। A wise man is honoured everywhere, सहायक क्रिया इसको कर्ता से पहले लिखो और नॉट लगा दो, तो is a wise man not, देखिए is a wise man not honoured everywhere, question mark लगाना ना भूलेगा फ्रेंड्स। चलिए, drinking is harmful for health, सब लोग जानते हैं आंसर कैसे बनेगा। आंसर सहायक क्रिया इज ड्रिंकिंग के पहले आएगी, नॉट नहीं लगा था तो हमको आंसर नॉट लगाना है, तो आंसर कैसे हो जाएगा कि is drinking not harmful for health. अगला सेंटेंस देखते हैं, money does not grow on trees. बिल्कुल सही बात है भाई, जो पैसे होते हैं पेड़ पर थोड़े उगते हैं, मेहनत करनी पड़ती है उनको कमाने के लिए, उनको हासिल करने के लिए। तो डज सहायक क्रिया सबसे पहले आएगी, कर्ता मनी, तो डज मनी, नॉट लगा है तो नॉट हटाओ, तो does money grow on trees.
अगला सेंटेंस देखते हैं, there can be no success without her hard work. सहायक क्रिया कैन है, कर्ता से पहले आएगी, तो क्या हो जाएगा, can there be any success, क्योंकि पहले से नो लगा हुआ है। देखिए जब नॉट लगा होता है तो आप नॉट हटा देते हो, ओके, नहीं लगा होता तो आप लगा देते हो, लेकिन जब नो आता है तो नो, ऐसे नहीं कि नो आया तो आप नो हटा दो, नो को एनी में आपको चेंज ही करना पड़ेगा। तो क्या होगा, can there be any success without work hard. Next sentence पे ध्यान देंगे कि अगला सेंटेंस क्या कहता है, जॉयज एंड सारोज, सुख और दुख गो टुगेदर, साथ साथ चलते हैं। प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस है, सहायक क्रिया आपको नहीं दिखाई पड़ेगी क्योंकि होती ही नहीं अफर्मेटिव में। करना क्या है कि यहाँ पर बहुवचन है, जॉयज एंड सारोस, बहुवचन है सब्जेक्ट आपका, सहायक क्रिया डू का प्रयोग करेंगे, यानी कि डू का प्रयोग कर्ता से पहले करेंगे, तो कर्ता आपका क्या है, जॉयज एंड सारोज, और नॉट नहीं लगा है तो नॉट लगाएंगे, तो क्या होगा, do joys and sorrows not go together. 22 sentence देखेंगे, even ants can teach us a lesson. Answer क्या होगा, सहायक क्रिया कैन सबसे पहले लिखेंगे, कर्ता क्या है इवन आंट्स, उसके बाद लिखेंगे, नॉट नहीं लगा है तो नॉट लगाएंगे और आगे के वाक्य को ज्यों का त्यों लिख देंगे। आइए देखते हैं अगला sentence, anyone will grow wise through experience. बहुत सिंपल सेंटेंस है। देखिए सहायक क्रिया क्या है, विल, आप सबसे आगे लिखिए, विल हो गया। फिर सब्जेक्ट क्या है, एनी वन, आप एनी वन लिख दीजिए, तो will anyone not grow wise through experience. आप यहाँ नो वन भी कर सकते थे, कोई दिक्कत नहीं थी, आप नॉट भी लगा सकते हैं, या फिर आप बना सकते हैं कुछ भी आपको नहीं करना था आप हु लगा दीजिए एनी वन के स्थान पे। जैसे आप नो वन आता था तो आप हु लगाते थे, आगे आप कुछ नहीं करते थे, लेकिन आप यहाँ पर एनी वन के स्थान पे हु लगा दीजिए और नॉट नहीं लगा था तो आप नॉट लगा दीजिए कि who will not grow wise through experience. अगला सेंटेंस, लास्ट सेंटेंस कि स्वीट म्यूजिक प्लीज एवरीवन। निश्चित सी बात है, प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस से क्रिया में एस लगा हुआ है, सहायक क्रिया डज का प्रयोग करेंगे क्योंकि कर्ता एक वचन यहाँ पर है, तो क्या होगा, डज सबसे आगे आएगा। आपका सब्जेक्ट क्या है, स्वीट म्यूजिक, तो स्वीट म्यूजिक आपका जो है हो जाएगा सब्जेक्ट। प्रश्न में नॉट नहीं लगा है तो आंसर में तो आपको नॉट लगाना ही लगाना है। तो does sweet music not please everyone, ये आपका, और क्वेश्चन मार्क लगाना फ्रेंड्स बिल्कुल मत भूलिए। ये हो गया आपकी Exercise video कि Assertive Sentence से Interrogative Sentence कैसे बदला जाता है। आप लोगों को जुड़े रहना है हमारे चैनल न्यू Heaven Classes के साथ फ्रेंड्स, और वीडियो को लाइक कर ही दीजिए, आप लोग लाइक नहीं करते हैं, जोरदार लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, और वीडियो को अपने फ्रेंड तक भी शेयर कर दीजिए। बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका। Thank you all of you for watching the video.